हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो कैसे हैं गाइस, और मुझे कमेंट में बताना, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। और आज मैं फिर हाजिर हूँ एक नए ब्लॉग के साथ। अगर आपको मेरा ब्लॉग पसंद आता है तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और ऐसे अपना प्यार मेरे ऊपर बनाए रखना। तो गाइस, मैं आज आपके लिए रेसिपी वगैरह नहीं शेयर कर रही हूँ। तो आज मैं आपको बताऊँगी कि जैसे हम लोग घी बनाते हैं तो उसमें बहुत लोगों से बनता नहीं है, झंझटबाजी होता है कि आ नहीं रहा है कि कैसे बनाए इसको। और एक आध बार मैंने और शेयर किया आपके साथ, तो आप लोग उसको भी देख सकते हो। और जो मैं आज बताने जा रही हूँ तो आप लोग इसको ट्राई करोगे, आप लोगों का घी मतलब मतलब मक्खन बहुत जल्दी से आ जाएगा, आपको प्रॉब्लम भी नहीं होगी और आपका बनाने का मन भी करेगा। और होता है ना कि सर्दियों में तो बहुत दिक्कत हो जाती है कि हम नहीं बनाएंगे, हमसे नहीं बनेगा, होता है। और मैं आज आपको ऐसी आसानी सी ट्रिक बताऊंगी जो कि आप उस तरीके से बना सकते हो और बहुत बहुत जल्दी बन जाता है गैस ये। और आपका घी मतलब पाँच मिनट में बनकर हो जाएगा रेडी, मतलब मक्खन निकल के रेडी हो जाएगा। और जो मेरे चैनल पर न्यू है वो सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन के साथ, जिससे कि, कि मैं न्यू वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। तो चलिए गाइस, देर न करते हुए देख लेते हैं कि कैसे बनाना है। और चलिए चलते हैं और बने रहिए ब्लॉग में कंटिन्यू। तो चलिए गाइस देख लेते हैं। और ये मलाई मेरी मतलब ऐसी है बारह से पंद्रह दिन के बीच की होगी, मतलब पंद्रह दिन की नहीं है, और मतलब ऐसे होगी तेरह चौदह दिन की। तो चलिए मैं आज आपको दिखाऊंगी आप लोग कैसे बना सकते हो। तो आप लोग पहले तो मलाई को स्टोर करके रख सकते हो और आपको इसको फ्रीजर में तो बिल्कुल भी नहीं रखना है क्योंकि सर्दी का टाइम है, तो आप लोग ऐसे ही रख दें। और इसको क्या करना है, फ्रीज से आपको आधे एक घंटे पहले निकाल देना है बनाने से पहले। और आप लोग जब तक ये मतलब अपने उस पर आए तब तक आप लोग कुछ और काम कर लें और आप लोग इसे चलाते रहिए, पाँच मिनट तक चलाते रहिए गाइस। एक बार मेरा यकीन कहना कि आपका मक्खन बहुत जल्दी आने वाला है। और आप लोग देख सकते हो बातों बातों में मेरा मक्खन आने लगा। तो ये देखिए मक्खन मेरा आ गया, जैसे कि आप सब लोग देख सकते हो। और मतलब थोड़ा सा उजाला कम आ रहा है और मैंने मतलब ये रात को बनाया था। तो ये देखिए आ गया ना, आपको पाँच क्या दो मिनट भी नहीं लगी मुझे इसे जलाने में और ये आ गया। और अब इसको क्या करना आपको, या तो थोड़ा सा इसमें मतलब पानी डाल लें गर्म, ठंडा ना डालें बिल्कुल भी, क्योंकि ठंडे से तो ये और भी टाइट हो जाएगा। तो आप लोग इसमें बहुत हल्का सा एक कप छोटा सा इसमें गर्म वाटर डाल लें। उससे क्या होगा, गर्म वाटर से कि आपका ये जो है ना उसको छोड़ने लगेगा।
तो ये देखिए। फ़ोन आ गया था तो मैं थोड़ा सा हो गई थी। तो ये देखिए, और मैंने इसमें हल्का सा पानी ऐड करा और इसको मैं कंटिन्यू चलाती रही और पाँच मिनट में मेरा आ चुका है, जैसे कि आप सब लोग देख सकते हो। और आपका मतलब वो वेस्ट भी नहीं जाएगा, बहुत अच्छे से हो जाता है गर्म पानी से। और गर्म वाटर से क्या होता है ना कि आपका जो ये ठंडा होता है और इसमें गर्म डालेंगे तो वो पिघल के जो दूध है, आप लोग चाय बोलते हो, दूध बोलते हो उसको, तो वो अलग निकल जाएगा और आपका मक्खन है वो अलग हो जाएगा। तो आप लोग देख सकते हो मेरा निकल चुका है और इसको मैं थोड़ी देर और चलाऊँगी। और मुझे तो बहुत अच्छा लगता है इसको बनाना, बहुत, मुझे तो बहुत मज़ा आता है इसे इसे करने में और टाइम भी नहीं लगता है और बहुत अच्छा बन के रेडी हो जाता है, बनाने में मन भी लगता है। और कई बार जब नहीं आता है तो जब तो लगता है छोड़ो इसे, ऐसा होता है। तो ये देखिए आप लोग देख सकते हो, और दूध छोड़ना इसने स्टार्ट कर दिया है। और अब इसके बाद मैं इसको धो के और निकालूंगी। आप खुद ही देख सकते हो कि ये देखिए, ये ये दिख रहा ना आपको, ये दूध छोड़ने लगा। आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी इसको बनाने में। एक बार मेरा यकीन करके मेरे तरीके से बनाना। बनाने से पहले आधा एक घंटे पहले इसको फ्रिज से निकाल दें और फिर उसके बाद चलाएं। और कोई बड़ा बर्तन ले लें, जिसकी मैंने ले लिया, ये कढ़ाई ले ली थी मैंने। तो चलिए मैं निकाल लेती हूँ इसको और आपको ऐसे दबा के और इसके जो दूध सा होता है उसे अलग निकाल लें। आप लोग दोनों हैंड से कर सकते हो। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से आपको ये लड्डू से बना के और किसी बर्तन में रख ले। आप बहुत लोग क्या करते हैं, लौनी खाते हैं, हमारे यहाँ लौनी बोलते हैं, तो आप लोग खा भी सकते हो वैसे भी। तो ये देखिए गैस मेरा निकल के मतलब मक्खन रेडी है, आप लोग देख सकते हो। और ये इसका दूध है जो बचा है, आप लोग किसी चीज़ में यूज कर सकते हो तो कर सकते हो, उसे चाय बनाते हैं या फिर किसी इसमें आप लोग देख सकते हो। और बताना आज का ब्लॉग कैसा लगा कमेंट में, और ऐसी अच्छे अच्छे न्यू न्यू ब्लॉग मैं आप सबके लिए लाती रहूँगी। और बस आप सबके सपोर्ट की ज़रूरत है मुझे, आप लोग सपोर्ट करते रहिए बस। तो ये देखिए, और ये ना मेरी मतलब तेरह से चौदह दिन की मलाई थी और आप लोग देख सकते हो कितना मतलब मेरे चार गोले बने हैं, आप लोग देख सकते हो। और खूब बड़े बड़े हैं, छोटे नहीं हैं, मतलब खूब बड़े, आप लोग देख सकते हो, मतलब बर्तन में आ भी नहीं रहे हैं। और ये इसका मतलब चाय है या दूध है, आप लोग क्या बोलते हो इसे।
मैं तो दूध भी बोल देती हूँ, चाय भी बोल, दोनों बोल देती हूँ। और बताना गैस आज का ब्लॉग कैसा लगा कमेंट में, अच्छा लगा तो लाइक कर देना, शेयर कर देना। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में अच्छे से ब्लॉग के साथ। तो तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।